नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 13 अक्टूबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Nitish कैबिनेट की बैठक आज। आंगनबाड़ी पोशाक योजना का लाभ लेने के लिए 31 अक्टूबर तक करें ये काम पूरा। आज निन्यानवे रुपए में फिल्म देखने का शानदार मौका। ऑपरेशन अजय के तहत आज इजरायल से 230 भारतीयों की होगी वापसी। पाकिस्तान से मुकाबले से पहले जसप्रीत बुमराह ने मां से मिलने की जताई खुशी। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Uranium Corporation of India Limited ने दो पदों पर निकाली भर्ती। Uranium Corporation of India Limited के द्वारा ट्रेड अप्रेंटिसशिप के लिए कुल दो पदों के लिए भर्ती निकाली है। ऐसे में वे उम्मीदवार जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक portal A P P R E N T I C E S H I P India dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 12 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को संबंधित ट्रेड में मैट्रिक, दसवीं, एसटीडी और आईटीआई पूरा करना जरूरी है। वहीं इस भर्ती अभियान के लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की आयु सीमा 18 वर्ष से लेकर 25 वर्ष के बीच होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। Nitish कैबिनेट की बैठक आज। बीते मंगलवार को हुई कैबिनेट की बैठक के बाद आज एक बार फिर से कैबिनेट की बैठक होने वाली है। बता दें कि सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के उपनिदेशक रवि भूषण सहाय के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार आज कैबिनेट बैठक बुलाने का फैसला मुख्यमंत्री Nitish Kumar के द्वारा लिया गया है। ऐसे में यह उम्मीद की जा रही है कि आज होने वाले बैठक में कुछ अहम फैसले पे चर्चा हो सकती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज की यह बैठक बिहार की राजधानी patna के मुख्य सचिवालय स्थित मंत्रिमंडल कक्ष में सुबह दस बजकर तीस मिनट से शुरू होने वाली है, जिसमें मंत्रिमंडल के सभी सदस्य शामिल होंगे। वहीं कैबिनेट की बैठक के बाद सूचना भवन के फर्स्ट फ्लोर स्थित सभा कक्ष में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई है। मालूम हो कि बीते मंगलवार को हुई कैबिनेट की बैठक में कुल चौदह एजेंडों पर मुहर लगाई गई थी। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे अशोक कुमार के बारे में। अशोक कुमार का जन्म आज ही के दिन 1911 को हुआ था। यह एक भारतीय अभिनेता थे जिन्होंने भारतीय सिनेमा में प्रतिष्ठित स्थान प्राप्त किया। वह एक अग्रणी अभिनेता थे जिन्होंने हिंदी सिनेमा में प्राकृतिक अभिनय की शुरुआत की। उन्हें 40 और 50 के दशक के ब्लैक एंड व्हाइट युग में हिंदी सिनेमा का पहला सुपरस्टार माना जाता है और साथ ही एंटी हीरो की भूमिका निभाने वाले पहले मुख्य अभिनेता भी माने जाते हैं। चरित्र अभिनेता के रूप में लंबे और बेहद सफल करियर का आनंद लेते हुए वह खुद को फिर से स्थापित करने वाले पहले स्टार भी बन गए। वह सिनेमाई गांगुली परिवार के सदस्य थे। उन्हें उन्नीस सौ अट्ठासी में भारत सरकार द्वारा सिनेमा कलाकारों के लिए सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। भारतीय सिनेमा में उनके योगदान के लिए उन्हें उन्नीस सौ निन्यानवे में पद्म भूषण भी मिला। इसके अलावा इन्हें कई अन्य पुरस्कारों से भी सम्मानित किया गया है।
Intermediate वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरने की तारीख बढ़ी आगे। अगर आप भी उन विद्यार्थियों में से हैं जिन्होंने Intermediate वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा Intermediate वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए रजिस्ट्रेशन कराए गए विद्यार्थियों के ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरने हेतु तिथि को विस्तारित कर दिया गया है। बता दें कि इस विस्तारित अवधि के तहत विद्यार्थियों का ऑनलाइन परीक्षा form website senior secondary dot Bihar board online dot com के माध्यम से शिक्षण संस्थानों के प्रधान द्वारा अब दिनांक 17 अक्टूबर 2023 तक विलंब शुल्क के साथ भरा जाएगा। वहीं ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म भरने या शुल्क जमा करने में किसी प्रकार की असुविधा होने पर हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो एक एक तीन शून्य शून्य तीन नौ पर संपर्क किया जा सकता है। महापर्व के बाद भीड़ नियंत्रण के लिए Chhath special train. महापर्व छठ के बाद प्रदेश जाने वाले लोगों की भीड़ को नियंत्रित करने के लिए रेलवे प्रशासन की ओर से samastipur के रास्ते जयनगर आनंद विहार के बीच 21 नवंबर से 5 दिसंबर तक छठ पूजा स्पेशल ट्रेन के परिचालन का निर्णय लिया गया है। बता दें कि इसको लेकर रेलवे के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार 21 नवंबर से 5 दिसंबर के बीच प्रत्येक मंगलवार को गाड़ी संख्या शून्य पाँच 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 सात Jaynagar Anand Vihar Chhath special train का परिचालन किया जाएगा। वहीं वापसी में गाड़ी संख्या शून्य पाँच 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 आठ प्रत्येक बुधवार को आनंद विहार से जयनगर पहुंचेगी। बता दें कि इस दौरान ये ट्रेन छपरा, गोरखपुर, बस्ती, गोंडा, सीतापुर, मुरादाबाद और गाजियाबाद स्टेशन पर भी रुकेगी। इस ट्रेन में साधारण श्रेणी के 20 कोच तथा एसएलआर के 20 कोच होंगे। वहीं ट्रेन में साधारण कोच होने के कारण यात्री टिकट कटाकर सीधे ट्रेन में यात्रा प्रारंभ कर सकेंगे। आंगनवाड़ी पोशाक योजना का लाभ लेने के लिए 31 अक्टूबर तक करें ये काम पूरा। बिहार सरकार के समाज कल्याण विभाग के द्वारा आंगनबाड़ी पोशाक योजना के तहत आंगनबाड़ी केंद्रों पर स्कूल पूर्व शिक्षा प्राप्त करने वाले सभी नामांकित बच्चों को पोशाक के लिए प्रत्येक वर्ष चार सौ रुपये प्रति बच्चे की दर से दिए जाते हैं। बता दें कि चार सौ रुपये बच्चों के अभिभावकों के बैंक खाते में सरकार की ओर से दिए जाते हैं। ऐसे में वे लोग जो इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं, लेकिन केंद्र पर नामांकित वैसे बच्चों के अभिभावक जिनके बैंक खाते में आधार सीडिंग नहीं कराया गया है, वे जल्द से जल्द अपने नजदीकी बैंक शाखा बैंकिंग सीएसपी में जाकर अपने खाता से आधार सीडिंग करा ले, ताकि पोशाक की राशि बच्चों के अभिभावक के खातों में पहुंचाया जा सके। बता दें कि इस कार्य को करने के लिए 31 अक्टूबर 2023 तक का समय निर्धारित किया गया है। आज निन्यानवे रुपए में फिल्म देखने का शानदार मौका। अगर आप भी उन लोगों में हैं जिन्हें मूवी देखना पसंद है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 13 अक्टूबर को पीवीआर नेशनल सिनेमा डे है। ऐसे में आप आज के दिन फुकरे, रानीगंज जैसी फिल्में महज निन्यानवे रुपए में देख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये ऑफर केवल आज के लिए है और इसे पीवीआर, आईएनओएक्स और सिनेपोलिस द्वारा किया गया है। मालूम हो कि एमएआई के द्वारा पोस्ट शेयर कर दी गई जानकारी के अनुसार आज के दिन यह नियम देश भर में 4000 स्क्रीन पर लागू होंगे, जहां PVR, INOX, Cinepolis, City Pride, Mirage, Asian, Mukt A two, movie time, web, M two से लेकर डिलाइट जैसे मल्टीप्लेक्स चेन्स इसमें हिस्सा हैं। अगर आप भी निन्यानवे रुपए में टिकट चाहते हैं तो आप ऑनलाइन बुक माइसो, पेटीएम या फोन पे से अपनी टिकट बुक करा सकते हैं।
Pankaj Tripathi ने खुद को लेकर किया खुलासा। बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेताओं में से एक बिहार के लाल Pankaj Tripathi के द्वारा खुद को लेकर किए गए खुलासे में यह बताया गया है कि उन्हें फिल्में देखना पसंद नहीं है और अब तक उन्होंने अपने जीवन में केवल 50 फिल्में देखी हैं, जिनमें से 80% इरफान खान की फिल्म है। उन्होंने बताया कि उन्हें यह भी याद नहीं है कि उन्होंने आखिरी फिल्म कौन सी देखी थी। वह बार बार फिल्म नहीं देख सकते क्योंकि उन्हें लंबे समय तक एक जगह पर बैठना मुश्किल लगता है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि उन्हें छुट्टी के दिनों में खाना पकाने और बागवानी करना पसंद है। उनका कहना है कि वे अपना प्रोजेक्ट को कुछ भी सीन्स को निकालकर छह महीने के बाद ही देखते हैं ताकि वे जान सके कि अगर उन्हें सराहना मिली है तो क्यों मिली है या आत्म आलोचना हुआ है तो क्यों हुआ है। शिक्षक संघ ने तीन बार एग्जाम में फेल होने पर सेवा मुक्त करने पर जताया विरोध। बिहार सरकार के द्वारा नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए बिहार विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 बनाया गया है, जिसमें यह स्पष्ट लिखा गया है कि बीपीएससी से बहाल होने वाले शिक्षकों की तरह ही नियोजित को भी सुविधाएं और वेतनमान दिया जाएगा और अब नियोजित शिक्षक विशिष्ट शिक्षक कहलाएंगे। इसके लिए राज्य सरकार चयनित एजेंसी के माध्यम से नियोजित शिक्षकों का सक्षमता परीक्षा लेगी। इस परीक्षा को नियोजित शिक्षकों को पास करने के लिए तीन मौके दिए जाएंगे। ऐसे में अगर तीसरे प्रयास में भी नियोजित शिक्षक असफल रहे तो उन्हें सेवा से हटा दिया जाएगा। ऐसे में इस नए नियमावली का टीईटी शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष Nitish Kumar के द्वारा स्वागत किया गया है, लेकिन साथ ही कई बिंदुओं पर आपत्ति भी जताई गई है। दरअसल इनका कहना है कि प्रस्तावित परीक्षा का सिलेबस व पैटर्न पूर्व में नियोजित शिक्षकों के लिए आयोजित दक्षता परीक्षा के अनुरूप ही रखा जाए। तीन बार परीक्षा में फेल होने पर सेवा मुक्त करने का प्रावधान हटाया जाए। उक्त परीक्षा का आयोजन नियमावली लागू होने के एक माह के अंदर किया जाए। विशिष्ट शिक्षक के बदले बीपीएससी उत्तीर्ण शिक्षकों की भांति विद्यालय अध्यापक ही रखा जाए। एक विद्यालय में एक ही संवर्ग के शिक्षक हो। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे दिघवा दुबौली के बारे में। गोपालगंज अनुमंडल के पूर्वी छोर पर जिला मुख्यालय से दक्षिण पूर्व दिशा में 40 किलोमीटर की दूरी पर एवं छपरा से उत्तर दिशा में 56 किलोमीटर की दूरी पर यह गांव अवस्थित है। यह उत्तर पूर्वी रेलवे के छपरा मशरक खंड का एक रेलवे स्टेशन भी है। यह एक प्राचीन स्थल है और यहाँ दो असाधारण पिरामिड आकार के ढांचे पाए जाते हैं। ये दो ढांचे गाँव के दक्षिण पूर्व के करीब स्थित है और एक दूसरे के पूर्व और पश्चिम में स्थित हैं। पश्चिमी ढांचा लगभग गांव के दक्षिण पूर्वी छोर के आसपास स्थित है और पूर्वी ढांचा दूसरे ढांचे के दक्षिण पूर्व में 640 फीट की दूरी पर स्थित है और सड़क के नजदीक है। इनमें से प्रत्येक ढांचा पिरामिड आकार का है एवं इनका आधार चारों कोनों में फैला है। सीएम नीतीश ने पंचायती राज विभाग द्वारा क्रियान्वित योजनाओं का किया शुभारंभ। बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar के द्वारा एक अन्य मार्ग स्थित संकल्प में पंचायती राज विभाग द्वारा क्रियान्वित विभिन्न योजनाओं का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शुभारंभ किया गया। इसके तहत मुख्यमंत्री ने चार हजार एक सौ इकहत्तर करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले 2000 पंचायत सरकार भवन का शिलान्यास किया। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने तीन नवनियुक्त अंकेक्षकों के बीच नियुक्ति पत्र का वितरण किया तथा ई पंचायत पोर्टल का शुभारंभ किया। मुख्यमंत्री ग्रामीण पेयजल निश्चय योजना के अंतर्गत 9,500 अनुरक्षकों का प्लम्बिंग प्रशिक्षण के भी शुभारंभ किए गए। इस दौरान उन्होंने सभी को बधाई देते हुए कहा कि आज 2000 पंचायत सरकार भवन का शिलान्यास किया गया है। ऐसे में बाकी जो बचे हुए तीन हजार छह सौ तिरासी पंचायत सरकार भवन है, उनके लिए भी जल्द से जल्द कार्य शुरू कराएं और वर्ष 2024 तक इसका निर्माण कार्य पूरा कराएं। उन्होंने कहा कि सरकार की तरफ से हर संभव सहयोग प्रदान किया जाएगा। ऑपरेशन अजय के तहत आज इजरायल से 230 भारतीयों की होगी वापसी। इजरायल में फंसे भारतीयों को वापस भारत लाने के लिए बीती रात ऑपरेशन अजय के तहत पहला चार्टर विमान बेन गुरियन हवाई अड्डे से रवाना हो चुका है। बता दें कि इस बात की जानकारी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची के द्वारा दिया गया है। उन्होंने कहा कि विदेश मंत्री के किए गए घोषणा के अनुसार ऑपरेशन अजय को हमारे उन नागरिकों की इजरायल से वापसी की सुविधा के लिए शुरू किया गया है जो वापस आना चाहते हैं। ऐसे में भारतीय नागरिकों को लेने के लिए पहली चार्टर उड़ान भर चुकी है और आज सुबह उसके भारत लौटने की संभावना है। बता दें कि पहले आओ पहले पाओ के तहत इजरायल से 230 यात्री आज भारत पहुंचने वाले हैं। भारतीयों से इसके बदले कोई किराया नहीं लिया जाएगा क्योंकि उनकी वापसी का खर्च सरकार की ओर से वहन की जाएगी। इंडियन ऑयल के टैंकर से 50 लाख की शराब बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कोई खास कमी देखने को नहीं मिल रही, बल्कि उल्टा शराब तस्कर के द्वारा तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात किया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला बांका के भलजोड़ चेकपोस्ट के पास का है, जहां चेकिंग के दौरान पुलिस के द्वारा इंडियन ऑयल के टैंकर से 500 पेटी विदेशी शराब बरामद की गई है, जिसकी कीमत 50 लाख रुपए बताई जा रही है। वहीं वाहन का कागज लाने का बहाना बनाकर चालक भागने में कामयाब हो गया। फिलहाल पुलिस के द्वारा टैंकर को जब्त कर लिया गया है और अन्य जानकारी हासिल करने की कोशिश की जा रही है। बता दें कि इस बात की जानकारी उत्पाद अधीक्षक अरुण मिश्रा के द्वारा दी गई है। प्रदेश में मौसम बना रहेगा शुष्क। बिहार में मौसम का मिजाज पूरी तरह से बदलने लगा है। बदलते हालात के बीच में अब तापमान में गर्मी देखी जा रही है। बता दें कि बिहार में मानसून पूरी तरह से विदा होने के कगार पर है। ऐसे में कहा जा रहा है कि प्रदेश के कुछ हिस्सों में बारिश होने की संभावना है। प्रदेश में मानसून की जो ताजा स्थिति है उसके अनुसार प्रदेश में बारिश की संभावना बनी हुई है। हालांकि राजधानी patna के साथ ही आसपास के जिलों में तापमान पैंतीस डिग्री रहने की संभावना जताई जा रही। विभाग की तरफ से यह बताया जा रहा है कि दुर्गा पूजा के समय प्रदेश में बारिश होगी या नहीं, इसको लेकर कोई स्पष्ट जानकारी अभी साझा नहीं की जा रही। विभाग की माने तो 16 अक्टूबर तक प्रदेश में बारिश की संभावना न के बराबर है। अगर इस बीच में कहीं मौसमी सिस्टम में कोई बदलाव देखने को मिलता है तब बारिश की आशंका जताई जा सकती है। सड़क हादसे में मरने वालों की संख्या में 16 प्रतिशत की हुई वृद्धि। बिहार में वर्ष 2021 की तुलना में वर्ष 2022 में सड़क हादसों में मरने वालों लोगों की संख्या में सोलह दशमलव एक तीन प्रतिशत की वृद्धि आई है। वहीं इस दौरान दुर्घटनाओं की संख्या में बारह दशमलव नौ प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है, लेकिन घायल लोगों की मदद करने वाले लोगों की जनसंख्या में कमी आ रही। इसी को देखते हुए सरकार की ओर से वर्ष दो हजार इक्कीस में गुड सेमेरिटन योजना की शुरुआत की गई थी, ताकि सड़क हादसों में घायलों की तत्काल मदद के लिए आम लोगों को प्रेरित और उत्साहित किया जा सके। बता दें कि इस योजना के तहत पहले जहां पाँच हजार रुपए शॉल और प्रशस्ति पत्र देकर घायलों की मदद करने वाले व्यक्ति को सम्मानित किया जाता था, वहीं अब वर्ष दो हजार तेईस में इस पाँच हजार रुपए की राशि को बढ़ाकर दस हजार रुपए राशि कर दी गई है। राज्य परिवहन विभाग के वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार पिछले छह वर्षों में राज्य में सबसे ज्यादा बावन प्रतिशत मौतें खतरनाक या लापरवाही से ड्राइविंग ओवरटेकिंग से हुई है। राज्य के दो दशमलव छह छह लाख छात्र रहेंगे छात्रवृत्ति से वंचित। राज्य छात्रवृत्ति समिति के द्वारा राज्य के सभी प्राचार्यों को पत्र लिखकर यह जानकारी दी गई है कि स्कूलों और कॉलेजों के द्वारा आवेदन का सत्यापन नहीं किए जाने के कारण सूबे के दो लाख छियासठ हजार छह सौ चार छात्र मैट्रिक पास छात्रवृत्ति से वंचित रह सकते हैं। बता दें कि आवेदन सत्यापन के लिए पच्चीस सितंबर तक का समय दिया गया था, लेकिन अब तक हजारों आवेदन लंबित हैं। चूंकि एक स्कूल या कॉलेज से एक साथ सारे छात्रों का आवेदन भेजा जाना है, ऐसे में जब तक सारे छात्रों के आवेदन का सत्यापन नहीं किया जाता है तब तक पूरी सूची नहीं भेजी जा सकेगी, जिससे कि जिन छात्रों के आवेदन का सत्यापन हो चुका है वो छात्र भी मैट्रिक पास छात्रवृत्ति से वंचित रह जाएंगे। इसको देखते हुए समिति की ओर से सभी प्राचार्यों को अंतिम बार पंद्रह अक्टूबर तक का समय दिया गया है ताकि वे छात्रों के आवेदन का सत्यापन कर सकें। बोधगया के नीरज बने best social activist in Bihar. Brand Empire द्वारा मुंबई में आयोजित इंडस्ट्री अवार्ड्स दो हज़ार तेईस कार्यक्रम में फिल्म अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी के हाथों बिहार के बोधगया के एक युवा नीरज कुमार गिरी को कोविड महामारी और लॉकडाउन के दौरान आम लोगों की परेशानियों को दूर करने के लिए किए गए काम को लेकर ब्रांड एम्पायर ने best social activist in Bihar award से सम्मानित किया है। वहीं इस अवार्ड को लेकर वापस लौटे नीरज कुमार गिरी के द्वारा बताया गया कि उन्होंने कोरोना काल में मानवता के नाते सामाजिक कार्यों को किया था। उन्हें यह उम्मीद नहीं थी कि उन्हें इन सामाजिक कार्यों को करने के लिए सम्मानित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि यह अवार्ड युवाओं के लिए एक प्रेरणा स्रोत बनेगा ताकि वे भी किसी महामारी के दौरान बढ़ चढ़कर लोगों की मदद करने का काम कर सकें। आरजेडी की केरल इकाई भंग, लालू प्रसाद के निर्देश के बाद पत्र जारी। लालू प्रसाद यादव किडनी ट्रांसप्लांट होने के बाद पूरी तरह से एक्शन मोड में दिख रहे हैं और खूब फैसले भी ले रहे हैं। इसी कड़ी में अब लालू यादव के द्वारा एक बड़ा फैसला लेते हुए आरजेडी की केरल इकाई को भंग कर दिया गया है। बता दें कि इस संबंध में पार्टी के महासचिव की तरफ से एक पत्र जारी किया गया है, जिस जिसमें कहा गया है कि आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के निर्देश पर तत्काल प्रभाव से केरल इकाई को भंग कर दिया गया है। जल्द ही नई संगठनात्मक समिति की घोषणा की जाएगी। बता दें कि हाल ही में पार्टी की ओर से लालू यादव के निर्देश पर चार नए राष्ट्रीय प्रवक्ताओं की लिस्ट जारी की गई थी, जिसमें प्रोफेसर अनवर पाशा, जन जिज्ञासु, प्रियंका भारती कुशवाहा और कंचन यादव के नाम शामिल थे। ट्रेन हादसे पर ललन सिंह ने पीएम मोदी से मांगा जवाब। बीते बुधवार की रात हुई बक्सर में रेल हादसे पर सियासत तेज हो गई है। अब इसी कड़ी में जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा बक्सर में हुए रेल हादसे पर पीएम मोदी से जवाब मांगा गया है। उन्होंने कहा कि हर दिन प्रधानमंत्री मोदी वंदे भारत एक्सप्रेस जो हरी झंडी दिखा रहे हैं और रोज रेल हादसे हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि उड़ीसा में इतना बड़ा रेल हादसा हो गया, उसमें कुछ नहीं हुआ। ये लोग सिर्फ अपनी प्रशंसा में लगे हुए हैं, सभी चीजों का निजीकरण कर रहे हैं, तो यह सब तो होगा ही। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ललन सिंह के द्वारा यह सभी बातें बीते दिन अपने संसदीय क्षेत्र munger में मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए दिया गया।
सम्राट चौधरी ने सीएम नीतीश से हाथ जोड़कर की अपील। एक तरफ जहां बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar के द्वारा patna में पंचायती राज विभाग के कार्यक्रम में बोलते हुए खुद को फालतू मुख्यमंत्री बता दिया गया था, तो वहीं अब मुख्यमंत्री के इस बयान पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा तंज कसते हुए कहा गया है कि अब जब उन्होंने खुद मान लिया है कि वे फालतू मुख्यमंत्री हैं तो इस पर कोई और क्या कर सकता है। कहा कि अब बिहार के मेमोरी लॉस सीएम के बारे में क्या कहें, अब तो उनसे हाथ जोड़कर विनती है कि वे बिहार को मुक्ति दे दें। सम्राट ने कहा कि अठारह साल कोई व्यक्ति मुख्यमंत्री रहा हो और जिसने बहुत काम किया हो, दो लाख इकसठ हजार करोड़ का बजट और बिहार की हिस्सेदारी है बत्तीस हजार करोड़, दो लाख उनतीस हजार करोड़ रुपया या तो भारत सरकार देती है या बैंक से लोन लेते हैं। Nitish Kumar इसी तरह से सरकार चलाते हैं और कहते हैं कि बहुत काम किया है। Nitish Kumar अपने राज की तुलना लालू और कांग्रेस के शासनकाल से कर रहे हैं और कह रहे हैं कि पहले तो कुछ था ही नहीं, सब हमने किया है। Nitish Kumar बीजेपी की किसी सरकार से तुलना करके देख ले, पता चल जाएगा। पाकिस्तान से मुकाबले से पहले जसप्रीत बुमराह ने मां से मिलने की जताई खुशी। विश्व कप 2023 में भारत अब तक अपने दो मैचों में जीत हासिल कर चुका है। वहीं अब भारत का तीसरा मुकाबला पाकिस्तान के साथ 14 अक्टूबर को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाना है। लेकिन इस मैच से पहले भारतीय टीम के प्रमुख तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह के द्वारा अपने गृहनगर अहमदाबाद में अपनी मां से मिलने को लेकर खुशी जताई गई है। उन्होंने कहा कि मैं कुछ समय से घर से दूर हूं, मैं अपने घर में मां को देखकर खुश हो जाऊंगा। उन्होंने कहा कि मैं अपनी मां से जाकर मिलूंगा, यह मेरे लिए सबसे जरूरी है। मैंने अहमदाबाद में वनडे नहीं लेकिन टेस्ट मैच खेला है। यहाँ माहौल शानदार रहने वाला है। मुझे विश्वास है कि मैच देखने बड़ी संख्या में आएंगे तो यहाँ मैच शानदार होने वाला है। उम्मीद है कि मैं अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करूंगा। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। अटल बिहारी वाजपेयी तीसरी बार उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत के प्रधानमंत्री बने। नई दिल्ली में इंटरपोल सदस्य देशों के प्रतिनिधियों का सम्मेलन 2002 को प्रारंभ हुआ। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने 2005 के सितंबर माह के बाद से बिना वसीयतनामा वाले हिंदू परिवारों के पैतृक संपत्ति के बंटवारे में किसी महिला या लड़की का परिवार के पुरुष सदस्य के बराबर हिस्सा मिलने का निर्णय दिया। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने जून उन्नीस सौ संतानवे में हुए उपहार थिएटर अग्निकांड मामले में दिल्ली उच्च न्यायालय द्वारा पीड़ितों के लिए निर्धारित की गई मुआवजा राशि और सिनेमा मालिक अंसल बंधुओं पर लगाई गई दंडात्मक हर्जाना 2011 में घटा दी। प्रख्यात विधिवेत्ता, प्रमुख संसदीय नेता तथा महात्मा गांधी के विश्वस्त सहयोगी भूला भाई देसाई का जन्म अठारह सौ सतहत्तर में हुआ। भारत की क्रिकेट टीम के प्रथम टेस्ट कप्तान सी के नायडू का जन्म अठारह सौ पंचानवे में हुआ। भारतीय अभिनेता अशोक कुमार का जन्म उन्नीस सौ ग्यारह में हुआ। सूफी भक्ति संगीत और कव्वाली के प्रसिद्ध गायक नुसरत फतेह अली खां का जन्म उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ। भारतीय गायक किशोर कुमार का निधन उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ। भगिनी निवेदिता का उन्नीस सौ ग्यारह को दार्जिलिंग में निधन हुआ। फुटबॉल के सर्वश्रेष्ठ भारतीय खिलाड़ियों में से एक जनरल सिंह का निधन दो हज़ार में हुआ। प्रसिद्ध हिंदी फिल्म अभिनेत्री निरूपा रॉय का निधन दो हज़ार चार में हुआ। आज के दिन को विश्व दृष्टि दिवस के रूप में मनाया जाता है।
व्हाट्सएप के आइकन और ग्रीन कलर में दिखेगा नया बदलाव। व्हाट्सएप को लेकर आए दिन नए अपडेट की जानकारी सामने आती रहती है। इसी कड़ी में व्हाट्सएप यूजर्स को व्हाट्सएप कुछ बदला बदला नजर आने वाला है। दरअसल डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की एक लेटेस्ट रिपोर्ट सामने आई है। इस रिपोर्ट के मुताबिक व्हाट्सएप के एंड्रॉइड यूजर्स को ऐप का बदला हुआ इंटरफेस नजर आने वाला है। इस रिपोर्ट की माने तो एंड्रॉइड यूजर्स नए अपडेट के साथ ऐप में कुछ नए कलर और ऐप आइकन को बदले हुए रूप में देख सकेंगे। यह बदलाव कंपनी मटेरियल डिजाइन तीन के साथ पेश कर रही है। बता दें कि नया ग्रीन कलर व्हाट्सएप के दोनों लाइट और डार्क मोड के लिए पेश किया गया है। यूजर नए इंटरफेस के साथ चैट बबल्स और फ्लोटिंग एक्शन बटन का एक फ्रेश लुक पाएंगे। हालांकि फिलहाल ये व्हाट्सएप एंड्रॉइड के कुछ लिमिटेड बीटा टेस्टर्स के लिए नया अपडेट पेश किया गया है और जल्द ही इसे सबके लिए पेश कर दिया जाएगा। वायरल में आज हम बात करेंगे लॉटरी संदेश के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे लॉटरी संदेश के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि क्या आपको भी संदिग्ध लॉटरी संदेश, ईमेल या कॉल प्राप्त हुए हैं। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि सावधान, यह धोखेबाजों द्वारा आपको धोखा देने का एक प्रयास हो सकता है। इसे पीआईबी फेज थ्री पर एक नजर डालें और धोखेबाजों से दूर रहें। सीट और पशुपति पारस को लेकर चिराग पासवान का बड़ा बयान। बीते दिन लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रमुख और jamui सांसद चिराग पासवान के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पत्रकारों के द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब देते हुए कहा गया कि पशुपति पारस समय आने पर हट जाएंगे। दरअसल पत्रकारों के द्वारा सवाल यह पूछा गया था कि हाजीपुर सीट को लेकर क्या कुछ होने वाला है, आपके चाचा हाजीपुर से हटने वाले नहीं है, जिस पर उन्होंने यह जवाब दिया। मालूम हो कि चिराग पासवान के द्वारा कुछ दिनों पहले कहा गया था कि उनकी पार्टी jamui और हाजीपुर दोनों जगहों से सीटों पर चुनाव लड़ेंगी। इसके साथ उन्होंने बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव पर हमला बोलते हुए कहा कि दावे बहुत बड़े बड़े हुए, हम सत्ता में आएंगे तो पहली कदम से सभी को नौकरी दें। आंगनबाड़ी सेविकाओं का काम इतना ज्यादा बढ़ा हुआ है, लेकिन उन्हें क्या मिलता है। उन्होंने कहा कि कोई भी परीक्षा सही से नहीं ली जाती, पेपर लीक हो जाते हैं। जहां तक सवाल नियोजित शिक्षकों का है तो कुछ होने वाला नहीं है, लोग सिर्फ शिक्षकों को लॉलीपॉप दिखा रहे हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में विश्व डाक दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन ए आठ अक्टूबर, ऑप्शन बी नौ अक्टूबर, ऑप्शन सी दस अक्टूबर, ऑप्शन डी ग्यारह अक्टूबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नौ अक्टूबर। अगला सवाल, हाल ही में सभी सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लास की सुविधा देने वाला उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर है? Option A Lucknow, option B Mirzapur, option C Bareilly, option D Noida.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बरेली। अगला सवाल, निम्नलिखित में किस प्रदेश से बिहार की सीमाएं नहीं लगी है? Option A Uttar Pradesh, option B Jharkhand, option C Paschim Bengal, option D Madhya Pradesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। अगला सवाल, vaishali के कुंड ग्राम में महावीर का जन्म कब हुआ? ऑप्शन ए 470 ईसा पूर्व, ऑप्शन बी 540 ईसा पूर्व, ऑप्शन सी पाँच सौ नवासी ईसा पूर्व, ऑप्शन डी 613 ईसा पूर्व। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 540 ईसा पूर्व। अगला सवाल, munger में 1930 के नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? Option A Shri Krishna Singh, option B Jayaprakash Narayan, option C Ramvriksh Benipuri, option D Ramanand Mishra. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए श्री कृष्ण सिंह। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, राम नरेश कुमार, अभिनंदन कुमार, प्रभात जायसवाल, सिद्धार्थ कुमार, अतीक खान, पंकज कुमार दास, श्वेता रॉय, मोहम्मद फहीम, राजीव कुमार, विवेक मिश्रा, बाबूलाल मरांडी, अयांश कुमार सिन्हा, विकास कुमार, नोनू गोलू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप गांव को पसंद करते हैं या शहर को? अपना जवाब हमें कारण सहित हमारे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।